नमस्कार जैशी कृष्णा मैं राके शिवानिया इस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज से अभी तक तो मैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे आप लोगों को पढ़ा रहा था कभी दशा के बारे में कभी गोचर के बारे में कभी बहुत तो वह सारे जो सूत्र हैं उनके बारे में बता रहा था जिसे कोई बी स्टववेंट मतलज कोई भी सीखना चाहता है और उसके लिए मैं आ कर लिए या जोतिश या जोतिश के से नाम से 1 जोतिश स्टार्ट करने जा रहा हूं ? जिसमें हिसाब से ही शास्ते के सार ही जिजा जयाएगा और उसमें कोई ऐसी बैप नी». जो शास्त्रों के विरुद्धों हो तो वही चीज हम आपको बताने जा रहा हूं स्टार्ट से हम स्टार्ट करेंगे इसको पूरा लेकर जाएंगे ताकि आप एक ही प्लेट फार्म पे अगर आप सारी वीडियो देखते हैं तो पूरी तरीके जाएंगे है तो सबसे पहले हम लोगु शुरू करेंगे मैं स्टार्ट करता हो थोड़ा एस्टोलोजी सीखने से पहले हम लोगों को कुछ मालूम होनी चाहिए कुछ चीजे चीजे मालूम होनी चाहिए कि एक रागर को फोला सा बताने से पहले में स्ट्रीन कर लेता हूं आपको थोड़ा एस्टोनॉमी सबसे पहले बताऊंगा जो एस्टोलॉजी के लिए रिक्वाइड है कि खगोल विज्ञान के बिना ज्योतिस संभव नहीं है जब तक हमें ग्रहों के बारे में जानकारी ना हो और कैसे हम लोग अपनी आका मामूली सा आप लोगों को नौलिज हो जाए कि आज की डेट में तो सब चीज़ें कर देते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होती लेकिन फिर भी थोड़ी सी एस्टालॉजी मैं आपको यहां पर बताऊंगा तो ज्याज़ा समय वेस्ट नहीं करते विए शुरू करते हैं कि कि सबसे पहले चीज आती है आकाश गंगा इस तरह तो कहने को तो वह जो हमारी जो आकाश गंगा के लगण है जैसे कि हम Milky Way आकाश गंगा कहते हैं ऐसी बहुत सारी आकाश गंगायài हैं अंत्रिक्ष में जो अनगिनत हैं यतनी सार्य आकाश गंगाया लेकिन जिस आकाश गंगा में हम लोग रहते हैं वह Milky Way के नम से आती है ओर Milky Way दूधिया कलर दिक हें अकाश गंगा और वो okay पर उसके अंदर कई सो शबया है तो सबसे पहली बात कि इस अकास गंगा में हम लोग रहते हैं जहां हमारा सोलर सिस्टम वह मिल्की व्य कहलाती है अकास गंगा मिल्की व्य कहला तो इसके भाद हमारे दो तरह से होते हैं ग्रहे, देखे सूर्य है, यह आपको जो येलो कलर का दिखाई दे रहा है, यह सूर्य दिखाई दे रहा है, सूर्य के बाद में यह वीनस है, सबसे पास में यह मरकरी ग्रह है, मरकरी यानि की बुद्ध, वीनस यानि की शुक्र, यह अर्थ मींस प् दस्पती, सेटर्मिन, शनी, यह सारे ग्रहे हम लोगों नहीं दिखा रखे हैं, यह Uranus, Neptune, Pluto ग्रहे भी हैं, जिनको इस्तेमाल करते हैं, बट इनका इस्तेमाल ज्योतिश के अंदर इस्तना नहीं होता, चुकि यह प्रत्वी से बहुत दूर हैं, और इनका effect हमारे उपर आने मे सालों बरसों लग जाते हैं इनकी race को पहुंचने में, इसलिए इनका effect इतना नहीं मानते हम, हम effect मानते हैं, जो यह ग्रहे मारे हैं, चंद्रमा, शुक्र है, बुद्ध है, मंगल है, जुपिटर है, सेटन है, इन सब ग्रहों का प्रभाव ही हम अपनी उपर समझते हैं, यह एक internal ग्रहे, एक external ग्रहे, आंत्रिक ग्रहे और वाई ग्रहे, अब यह क्या चीज होती है, आंत्रिक ग्रहे का मतलब यह होता है, जो ग्रहे सूरज के बहुत पास होते हैं, सूरिय देखें, यह सूरिय है आपका, यह सारे ग्रहे सूरे के चारों चक्का लगा रहे हैं, यह तो Venus और Mercury, दो ग्रहे हैं, यानि शुक्र और बुद्ध, ये सूजे के पास में हैं, और अर्थ भी सूजे के पास में हैं, आप जाय दूर नहीं हैं, अर्थ भी सूजे के पास में कहलाती है। तो कहने का मतलब यह हैं कि यह जो तीन ग्रहा हमारे हैं दिनस है, मरकरी है और अर्थ है यह हमारे इंटर्नल प्लैनेट्स हैं जो सूरिय के समीब और मंगल है, प्रस्पति है और शनी हैं. यह ऐसे ग्रहे हैं जो external planets किलाते हैं जो सूरिय से बहुत दूर होते हैं तो सूरिय से दूरी के अनुसार ही हमने internal और external planets का सारे ग्रहों को इन दो भागों में विभाजित किया है इसके बाद आते हैं कि अगर हम देखें देखें दो चीज़ होती है एक rotation एक revolution यह बहुत बहुत जरूरी है जैसे आप प्रत्वी के बारे में जानते हैं कि प्रत्वी अपनी धूरी पे घूमती है और शूरी की चार और चकर भी लगा रही है तो rotation और revolution दो चीज़े होती हैं जो कि बहुत important है rotation जो अपनी धूरी पर घूमना अपने अक्सिस पर घूमना बोलते हैं revolution जो उसके 4 और घूमना होता है सूरी के 4 और घूमना होता है इसको revolution बोला गया है तो अगर हम बुद्ध का देखें, जो बुद्ध हमारा ग्रह है, जो सुर्य के बहुत सभी ग्रह माना जाता है, वो अपनी धुरी पे 59 डेज में गुमता है, एक चक्कर अपनी धुरी पे 59 डेज में लगाता है, और सुर्य का एक चक्कर वो 88 डेज में लगा लेता है, इसी प पे 243 दिन में शूर्य का चछ Lा पाता है प्रथवी के बरे में क्यक्या है प्रत्वी 24 24 Lynn चक्कार लगाने के लिए सिकार मनगल गय कि जिसके आज के बहुत ही जलन्त में बना हुआ है मैं लगुआ f सब लोग जाना चाहते हैं मंगल के उपर सब देश ट्राई कर रहे हैं मंगल के लिए क्योंकि वहां मान रहे हैं कि मंगल के जीवन संभव है वो भी अपनी धूरी पर 24 घंटे में गूमने का टाइम लगाता है यानि मंगल का भी जो रोटेशन टाइम है अपनी एक्सेस पर ग घूरी में जहँंडे में गोम जाता है है अपनी रोटेशन है अपनी दुरिवरा गूमनें का दस घंटे में एक चक्क्र लगा लगा है इसी प्रकार शनी अपनी दूरी गूमने में 11 घंटे लेता है और सूरे के चार ओर गूमने में 30 यह तीस साल कर समय लेता है सूरे के चार ओर गूमने में यहारी जो परत्वी का एक साल है वह शनी स defendant हमारा संटी least Cameron अब इसंपने प्रत्वी का तोड़ा समयापको और वह सिम्पल सा है प्रत्वी जैसे की आप जानते है ुर्टिकल हमारे से अंदर होती है और और इसको थोड़ा अपने ए Points जूकि fab वुर्त syntax प्रत्वी का यह देख रहे हैं जो यह नौर पोल से जा रहा है यह लाइन यह साउथ पोल तक जा रही है यह इसका प्रत्वी का एक्सिज पर यह 23.5 डिगरी जुकी हुई है सीधा अगर हम एक्सिज ले एक बिल्कूर सेंटर में वर्टीकली तो उससे 23.5 डिगरी इसका एक् पांच यह 23.5 डिगरी जुकी हुई है प्रत्वी दूरी पे और यह चीज ही इस डायग्राम में आपको दिखाने के लिए कोशिश कहीं है कि अगर एक परपेंडिकूर डालें एक वर्टीकल लाइन थीचें तो धरती का एक्सिज अगर हम लोग देखें तो धरती का एक्सि इस लाइन को हम लोग इक्वेटर बोलते हैं इसके बारे में थोड़ा सा मैंने आगे मिसे समझाया है इक्वेटर बोलते हैं इससे जो ओपर का जो यह जो आपका है इसको northern hemisphere बोलते हैं तुकि देखें क्या होता यह नौर्थ डारेक्शन है यह ईस्ट डिरेक्शन और यह वेस्ट डरेक्शन नॉर्थ साफ य़े साउत पोल बोलते हैं आपने सुना भी है जो Europe countries में तो जाते ही जाते हैं और इंडिया में भी जाते हैं मदध सब जगे ये famous है कि Christmas के दिन Santa Claus gifts लेकर आते हैं बच्चों के लिए और कहा जाता है उनके बारे में कि नौर्थ पोल पे रहते हैं तो नौर्थ पोल और साउथ पोल यह दो पोल में डिवाइड हो गया है, हमने प्रत्वी को दो हिस्सों मょमा डिवाइड कर तिरा, बराबर बराबर, तो ऊपर वाले हिस्से को बोलते हैं, Northern Hemisphere, नीचे वाले हिस्से को बोलते हैं, Southern Dam+. क्युक् chỉ है, ये South Pole की तरफ है, तो इसको Southern Hemisphere बोला, उपर वाला North Pole की तरफ है तो उसको Northern Amistair बिला ये दो हिस्से हमने प्रफिके अलग-ळग करती है तो ये दो हिस्से करने वाली जो लाइन होती है यही लाइन equator line के लाती है इसलिए equator का ध्यान लखना आपको बहुत जरूरी है कि equator line क्या होती है इसके बाद आता है Meridian मेरीडियन यह दो चीज़े क्यों बता रहा हूं मैं आपको बहुत सिंपल है आप ज्यादे ध्यान मत दीजिए ज्यादे कंफ्यूज होने के आवशक्ता नहीं है इसके उपर लेकिन फिर भी आप थोड़ा ध्यान दीजिए कि मेरीडियन जो है यह प्रत्वी ग्लोब ले तो फोड़ी ग्लोब और उसको फूर एकृति उसको एकूरीम्ड है बुख्यूज मेरीडियन फोल दो और साउथ pole जोड़ ए और इस कि कि लॉंगिटूर्ट को बेरा कि इस्ते माल करते हैं कि जी थी क में लुगते हैं था प्लेस chegar तो आप लॉप देली से इसवक्र कर लेटिटूड लिखा होगा कि इतने डिगरी वैस्ट ऐसे करके लिखा होता है तो वो जो लॉंगिटूड लेटिटूड है वो बेसिकली क्या है वो मैंने आपको यहां बताने कोईश की है कई पुराणी बुक्स के अंदर तो मतलब जितने भी पुराणे राइटर्स थे आप सब्सक्राइब में तो हमारे पास सॉफ़ेर्स हैं हम लोग क्लेश वर्थ का नाम मालुम होता है तो स्टेट का नाम भी घुराणीर अपने ले ले लेता है लेकिन सोचिए इस्टीज को बताने के लिए लेटिटूड क्या ये सब लायं हם मारी है यह समारी हैं यह सब्लाहे रही है ना है इसनाफ हन्री है जो है हमारी यह दो ने जो हमारी आ रही है नीचे इस लूंगिशूड चालाएं और लॉंगिशूड यह वेल्यू होती है वो इस्ट और वेस्ट में होती है इस्ट और वेस्ट में होती है क्योंकि लॉंगिटूड देखिए अगर जैसे यहां से हम लेते हैं यह लॉंगिटूड आ कहते हैं North and South अब latitude हमारा देखिए लग latitude हमारा यह है यह हमारी जो वाड़ और साउथ में व्यक्या करते हैं लोग इस्ट और वेस्ट में करते हैं तो जब भी आप देखें कि लंग इस्ट और वैस्ट में कोई ड़िफाइन है तो समझत जाईये कि वह लॉप आप छोटा सा हिंट में देता हूं आप लोग सारे लोग पढ़ते हैं कि कि गरें तो तरह संब ग्रया था हैं उसमें और साथ में रहुकेतु ग्रहे के बारे में भी आप लोग करते हैं तो रहुकेतु ग्रहे का आपको बतायता हूं कि यह एक छाया ग्रहे हैं यह कोई फिजिकल बॉड़ी नहीं है फिजिकल एंटिटी नहीं है ऐसा कोई पिंड नहीं है जो आस्मान में या त्रिक्ष म पात को यहां चंदरमा का पात काटता है उन को राहू और केतु बोलते हैं नौर्थ नोड और साउफ नोड बोला जाता है इनी को राहू केतु पुछ नहीं है च्छाया ग्रेंट है दो इमेजिनरी पॉइंट है mathematical point हैं जहाँपे solar path को जो lunar path हैं चंद्रमा प्रच्षीए अपने orbit में घुम रहा है solar का पाथ हलिग है जो प्रथी अपने orbit में घुमरी है solar के जा रहो हो तो तो isolar path हलग है तो जहाँपर वह solar path और चंद्रमा का गुमने का जो रस्ता है orbit है दोनों ही दूसरे और जब लेघानी के बारे में हैं यह आपको नेक्स काम करते हैं किसे देखते हैं तो यह तक आपको मैंने समझाया है इसका उपर कमेंट कीजिएगा मैं कोशिश करूंगा कि हर को मेंकि हम लोग बहुत इसके और या झाल झाल